हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम न्यूमेरिकल एक देख रहे हैं। देखिए क्वेश्चन पढ़ते हैं फिर खुद ही पता चल जाएगा कि किससे रिलेटेड ये न्यूमेरिकल है। देखिए ये क्वेश्चन ये बोल रहा है, एक शॉर्ट मैसनरी पिलर है, छोटा पिलर है, is fifty five hundred M M and five M M in section, यानी जो क्रॉस सेक्शन एरिया है पिलर का वो रेक्टेंगुलर है। सिंपल है, मतलब जो रेक्टेंगुलर मतलब पिलर, मतलब ऐसे भी हम क्लास में बता चुके हैं, पिलर मतलब कि जो कॉलम की बात कर रहा है, ये कॉलम इसका जो एरिया है क्रॉस सेक्शन एरिया, ऊपर से जब देखेंगे टॉप व्यू से तब पता चलेगा, because ये, ये वाला तो ओनली फ्रंट व्यू है, तो ऐसे में पता तो चलेगा नहीं। तो हम इसका पूरा बना देते हैं आपको। देखिए ये जो है ये इस टाइप से पिलर है, तो ये जो इसका जो है टॉप, ये इसका एरिया की बात कर रहा है, ये 500 ये है डायमेंशन, और 5 एम एम ये भी है, five sorry five hundred M M, five hundred M M ये भी है। अगर इसका हम टॉप व्यू देखेंगे, टॉप व्यू बनाते हैं जो क्रॉस सेक्शन एरिया 500 और ये भी 500। और ये क्या बोल रहा है, at what eccentricity a point load, point load का जो वैल्यू दिया है 9500 kilo newton be placed on one of the centroid axis. इसका सेंट्रॉइडल एक्स एक्स एक्सिस ये है और वाई वाई एक्सिस ये है। किस सेंट्रॉइडल एक्सिस पे प्लेस करना है, मतलब इसेंट्रिसिटी ये इसी पे, ये सेंट्रॉइडल एक्सिस पे या ये इस पे प्लेस करना है, so as to produce no tension in the section. कहाँ पे हम इसेंट्रिसिटी डालें जिसकी वजह से नो, मतलब लोड कहाँ लगाएँ जो नो टेंशन प्रोड्यूस हो। फॉर नो टेंशन कंडीशन आपको बता चुके हैं, eccentricity should be less than equal to Z by A, eccentricity should be less than Z by A हो, इससे करके होता है। देखिए आप, हम मान लेते हैं कि यहाँ पे हम मान लेते हैं ये इसेंट्रिसिटी हम मान लिए एक्स एक्सिस पे है, ये इसेंट्रिसिटी ये है, मान लेते हैं इतना दूर पे कहीं पे लग रहा है, बट ये का वैल्यू हमको नहीं पता है और वही हमको फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम यहाँ माने हैं, यहाँ माने हैं ये एक्सिस पे, तो यानी हमको जो जेड निकालना हो, ये, ये हम आपको बताए हैं कि ये कौन सा वाला है, एक मिनट, ये हम आपको एक मिनट, इसको क्या हो गया, चलिए हम ये माने हैं ये एक्स डिस्टेंस एक्स एक्सिस पे है तो सिग्मा एक्स वाला है, तो हमको ये कौन सा निकालना पड़ेगा, जेड वाई वाई निकालना पड़ेगा, ठीक है। बट एरिया तो आपको पता ही है, एरिया तो हमको सिंपली निकाल लेंगे हम इसका, है ना। एरिया तो मेरे पास आ जाएगा 500 गुने 500, हमको बस जेड निकालने की बात है। तो जेड हमें पता है आई बाई वाई होता है, हमें या आई यहाँ वाई वाई एक्सिस के निकालना है, तो ये भी वाई वाई और ये हो जाएगा सिर्फ एक्स वाला, ये वाई तो ये भी वाई वाला डिस्टेंस, ठीक है। ऐसे भी तो आई बी एच क्यू, बी इसका है, ये वाई है तो वाई वाला निकालना है ना, तो अच्छा इसका ये तो सिमेट्रिक सेक्शन ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। बी अनसिमेट्रिक रहता तो फिर हमको सोचना पड़ता B H Q by twelve बटे मैक्सिमम ये, ठीक है। तो इसको सोल्व करने के बाद आपके पास आ जाएगा ना क्यू बाई सिक्स, ये जेड वाई वाई आ गया। और ये एरिया हमको पता ही है, एरिया हमको ये देखिए ये पता ही है, ठीक है ना। तो हम सिंपली सॉल्व करते हैं और वैल्यू पुट कर देते हैं, ई लेस देन या इक्वल टू कितना होना चाहिए जेड बाई ए, तो जेड मेरे पास 500 बाई क्यू आ गया, ये जेड, जेड का वैल्यू ये तो पुट कर दे रहे हैं, एरिया 500 गुने 500, तो सोल्व करने के बाद 500 बाई सिक्स, ठीक है। यानी इसको सोल्व करिए तो पूरा आ जाएगा 8 और फिर 20 तो तीन इतना थ्री थ्री एम एम। ये जो है इसेंट्रिसिटी जो है देखिए इतना है ना, इसका मतलब ये हुआ कि इसेंट्रिसिटी का वैल्यू हमको ये जो है 83.33 से ज़्यादा पे नहीं लगाना है, 83.33 एम एम इसेंट्रिसिटी का वैल्यू यहाँ पे होगा, ठीक है। ये ऐसे भी रेक्टेंगुलर सेक्शन, ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर है because same dimension है, यहाँ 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 ये इसेंट्रिसिटी का वैल्यू पूछा है सिर्फ, तो ये आंसर इतना हो गया बस, आपको कुछ नहीं करना है, 83.33। अगर इसका कोर पूछता, अगर कोर पूछता होता क्वेश्चन में तो ये इसका एरिया हो जाता है, ये इतना वाले एरिया में अंदर कहीं लग सकता है, और इसका कोर का जो वैल्यू हो जाता है इसका 2 टाइम्स कर दीजिएगा, टू ई कोर होता है, ठीक है। ये बता चुके हैं पहले थ्योरी वाले क्लासेस में, तो गुना करने के बाद जो भी आ जाए one six six point six six M M, ये कोर हुआ और ये आंसर आपका 83.33 है, ठीक है। तो हम इस ढंग से निकालेंगे, जो क्वेश्चन है क्वेश्चन दिया रहेगा, सिंपली पढ़ेंगे उसको, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। सॉल्व करिए इसको, फिर जो क्वेश्चन नहीं बने हमें मैसेज करिए, बताइए। चलिए thank you.